सांसत धर्मपुरी और विधायक धनपाल ने इंदुर नजामबाद से अयुध्या के लिए विशेश ट्रेन को हरी जड़ी दिखा कर रवाना किया नजामबाद संसत के अंतरगत विभिन निर्वाचन शेतरों से रामभक्त बड़ी संख्या में आयुध्या के लिए रवाना हुए सिकंद्राबाद से एक विशेश ट्रेन रवाना होने को लेकर निजामबाद पहुची और ये इस रेल में 1344 श्रत धालू अयोध्या दर्शन करने गए हैं शेयर विधायक धनपाल सूरी नरायन और धर्मपूरी अर्विद ने भक्तो को सुविधाय प्रदान करने के लिए विशेश पहल की इस अफसर पर तिलंगाना के आयोध्या ट्रस्ट के सहसयोजक विधायक धनपाल सूरी नरायन ने कहा कि हिंदूओं का 500 साल पुराना भवे बालक राम के मंदिर को देखने का सपना सच हो गया ये काई राम भक्तो के बलिदान का परिणाम है रेल में भक्तो को आयोध्या पहुश्टरे के बाद दर्शन के लिए कोई परेशन ही ना हो इसके लिए सभी विवस्थाय की गई है उन्होंने हिंदूओं को ये अफसर प्रदान करने के लिए भाश्पा केंद्रिया नेत्रात्व प्रधान मंत्री मोधी और तेलंगाना प्रदेश अध्यक्ष किशन रेड़ी को धन्यवाद दिया दनपाल लक्ष्मीबाय और विठ्टल गुपता ट्रस्ट के माध्यम से निजामबाद संसेदी छेतर से जाने वाले सभी भक्तों को भोजन और पानी की बोतली प्रदान की गई इस अवसर पर पल्ले गंगा रडडी, नागोला लक्ष्मी नरायन, भोग शावनी, नगर सेवक, नीता कार्यकर्ता और अन्या उपस्थित्थे तेलंगाना नोभारत समाच्वार से जुगल पांती की रुपोर्ट दोड़ अंगाना की बोगना मुणें भूछों की बोगना की जलोगई ख़्यान की बोतली नरायन, भोग सब्स्थे खिता है